नमस्कार, घमासान.com पर आपका स्वागत है, मैं हूँ शिवानी राठो आज मैं आपको घमासान.com पर एक AC, रोमार्स और चाहत से भरी अनोगी लव स्टोडी के बारे में बताने जा रोई हूँ जिसमें आप देखेंगे कि चाहत का खभी अन्त नहीं होता, जीवन में कहीं भी, किसी भी मोर पर चाहत हमेशा बनी ही रहती है, आईए देखते हैं क्या है कहानी चाहत चितनी तेजी से बढ़ती है, उतने ही जल्दी खत्म भी हो जाती है बात उन दिनों की है, जब मैं ग्यारवी क्लास में पढ़ती थी और वह दस्वी में, हमारी महबत का सिलसिला आगे नहीं बढ़ पाने का कारण भी, शायद यही रहा हालांकि मैं उसे चाहती तो थी, लेकिन मन में हमेशा यह बात रहती थी कि वह मुझसे छोटा है कहते हैं प्यार कभी चुपाए नहीं चुपता, वह किसी भी रूप में सामने आ ही जाता है शायद यही कारण रहा कि जिस बात को मैं अपने आप तक ही सिमित रखना चाहती थी, वह बात पूरे स्कूल में खबर बन गई दरसल हुआ यूँ कि मैं अपनी एक बेस फ्रेंड से कुछ भी नहीं चुपाती थी एक दिन मेरी उसी फ्रेंड ने जाकर उसे बता दिया कि मैं उससे प्यार करती हूँ बस फिर क्या था? यह सुनकर वह बहुत खुश हुआ वह कहने लगा मैं खुशी के मारे फूला नहीं समा रहा हूँ वह स्कूल के सबसे पॉपुलर लड़की है हाला कि उसका उतावलापन देख कर मुझे मन ही मन बहुत खुशी हुई लेकिन बाहरी तोर पर मैंने अपनी फ्रेंड को खूब डाटा कि उसे यह सब बताने की जरुरत क्या थी खैर उस दिन के बाद हम लगभग रोज मिलने लगे बहुत ही प्यार और साथ निभाने वाला लड़का था वह तभी तो मैं उसकी और खीची चली जा रही थी उससे मिलना और बाते करना मुझे अच्छा लगता था घर आकर फोन पर मैं घंटों बाते करती और अगर एक दिन भी वह चुट्टी कर देता तो पूरा स्कूल मुझे सुना सुना सा लगता था हम इंटर्वल में लंच साथ करते थी और चुट्टी के समय उससे विदा लेखरी मैं बस में बैठती थी मैरी और उसकी बढ़ती नज़दी किया देखकर मेरी क्लास के लड़के जलती थे एक बार तो कुछ लड़कों की उससे लड़ाई इतनी बढ़ गई कि दूसरी क्लास के बच्चों को बीच बचाओ करना पड़ा इसके बाद तो हमारी फेम कहानी पुरी स्कूल में चर्चा का विशे बन गई बच्चे मुझे उसका नाम लेकर चड़ाने लगे यहां तक की टीचर्स को भी इस बारे में पता चल गया हमने दो साल एक ही स्कूल में पढ़ाई की इस दोरान हमारी फ्रेंशिप इतनी बढ़ गई की अट्रेक्शन खत्म हो गया और हम सिर्फ अच्छे पढ़ाई की इस दोरान हमारी दोस्त बनकर रहे गए यह भी सच है कि वह मुझे चाहने लगा था उसने एक दो बार प्रोपोज भी किया लेकिन मैंने हर बार यही जवाब दिया कि मेरे दिल में प्यार वाली कोई फिलिंग नहीं है रही बात दोस्ती की तो वह हमें जिंदगी भर निभाऊंगी बार भी करने के बाद मैं कॉलेज में पहुँच गई और वह स्कूल में ही पढ़ रहा था लेकिन हमारी फ्रेंशिप खत्म नहीं हुई इसी तरह चार पास साल कब गुजर गए कुछ पता ही नहीं चला कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने के बाद मैं करियर बनाने में इस कदर बीजी हो गई कि प्यार और रोमान्स की बारे में सोचने की फूर्सत ही नहीं मिलती अब उसकी कोई और गल्फ्रेंड बन गई लेकिन हमारी दोस्ती आज भी कायम है और हमेशा रहेगी सच कहूं तो इस दुनिया में मेरा सबसे अच्छा दोस्त वही है हाला कि मेरा फ्रेंड सरकल काफी बड़ा है पर जब भी मैं मुसीबत में होती हूँ वही मेरा साथ देता है आज मैं सोचती हूँ कि अच्छा ही हुआ जो हमारे बीच प्यार नहीं हुआ यदि ऐसा हुआ होता तो कोई जरूरी नहीं कि हमारे लग स्टोरी लंबी चलती चाहा जितनी तेजी से बढ़ती है उतनी ही जल्दी खत्म भी हो जाती है प्यार करने वाले ज़ादा दिन एक साथ नहीं चल सकते जबकि सची दोस्ती लंबिस समय तक चलती है